Dear students, complex numbers के टॉपिक में हम एक नया कंसेप्ट सीखने जा रहे हैं, Argand plane and polar representation of a complex number. किसी Complex number को polar form में या पोलर रिप्रेजेंटेशन में लिखना, और उससे पहले कंसेप्ट हम पढ़ रहे हैं Argand Plane. आर्टिकल 5.5 आपकी बुक में दिया हुआ है, NCERT की बुक अगर आप उठाएंगे तो उसमें Argand Plane और पोलर रिप्रेजेंटेशन दो टर्म्स हैं। तो पहले हम बात करते हैं Argand Plane के बारे में। बच्चों, आपने नाइन्थ और 10th class में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बारे में पढ़ा है, जिसके कुछ बेसिक्स यहाँ पर हम एक बार के लिए रिकैप कर लेते हैं। दो रियल नंबर्स के एक ऑर्डर्ड पेयर को हम जब ज्योमेट्रिकली एक्सप्रेस करते हैं तो वहां पर कोऑर्डिनेट plane का कंसेप्ट आता है। कोऑर्डिनेट plane में हम दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक दूसरे पर 90 डिग्री का एंगल बनाती हुई दो लाइंस ले लेते हैं। उन दोनों लाइंस को हम कोऑर्डिनेट एक्सिस बोलते हैं। ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। दोनों जहां इंटरसेक्ट करते हैं वो ओरिजिन हो गया, उसको हम ओ से लिखते हैं। इस एक्सिस पर इस साइड पॉजिटिव और इस साइड नेगेटिव वैल्यूज एक्स की होती हैं और वाई की पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज इस प्रकार से हम वाई एक्सिस के ऊपर, ऊपर की साइड और नीचे की साइड लेते हैं। और उसके बाद कोई भी दो रियल नंबर्स के ऑर्डर्ड पेयर को एक्सप्रेस करना हो तो हम इन कोऑर्डिनेट एक्सिस के माध्यम से ही उसको एक्सप्रेस करते हैं। जैसे मान लीजिए हमने एक पेयर बनाया 4 1, तो 4 1 को एक्सप्रेस करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स एक्सिस पर 4 और वाई एक्सिस पर 1, ये दोनों पॉइंट्स लेके और हम अकॉर्डिंगली यहां पर उस पॉइंट को प्लॉट कर देंगे कि ये पॉइंट है 4 1। 4 और 1 ये इस पॉइंट के एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स हो गए। ये सब चीजें हमने नाइन्थ और 10th class में डिस्कस की हैं। तो अब यहां Complex Numbers के टॉपिक में इस कंसेप्ट को देने का मतलब क्या है, देखिए किसी भी Complex Number को, जैसे हम किसी रियल नंबर को इस प्रकार ज्योमेट्रिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक उसी प्रकार से किसी Complex Number को भी ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट करना हो तो वहां पर Argand Plane का कंसेप्ट अराइज होता है। करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा काम है कि किसी भी Complex Number को अगर आपने ज्योमेट्रिकली एक्सप्रेस करना है तो आप उसके दोनों पार्ट्स देखिए। दो पार्ट्स कौन से, एक रियल पार्ट और एक इमेजिनरी पार्ट। जैसे मैं एक नंबर ले लेता हूं 3 plus 2 iota, z equal to 3 plus 2 iota. ये एक Complex Number है जिसमें आप रियल पार्ट आप देख पा रहे हैं, इसका रियल पार्ट 3 है और इमेजिनरी पार्ट अगर आप इसका देखें तो वो है 2, आयोटा का कोफिशिएंट।
आयोटा नहीं लेना है अपने साथ में, इसका केवल कोफिशिएंट लेना है, वो है टू। तो ये रियल और इमेजिनरी पार्ट, हम इस रियल पार्ट को एक्स कोऑर्डिनेट और इमेजिनरी पार्ट को वाई कोऑर्डिनेट की तरह से ट्रीट करके और इस plane के अंदर ठीक उसी प्रकार से रिप्रेजेंट कर दें जैसे हम 10th class में या नाइन्थ क्लास में किसी रियल नंबर्स के ऑर्डर्ड पेयर को एक्सप्रेस करते थे। जैसे यहाँ फोर वन को एक्सप्रेस किया है, ठीक इसी प्रकार से आप थ्री और टू, थ्री को एक्स कोऑर्डिनेट और टू को वाई कोऑर्डिनेट मानते हुए थ्री टू यहाँ पे एक्सप्रेस कर दें। ये जो पॉइंट आपको नजर आ रहा है यहाँ पर, इसका एक्स कोऑर्डिनेट थ्री होगा और वाई कोऑर्डिनेट टू होगा। और ये पॉइंट Complex Numbers की लैंग्वेज में, या हम Argand Plane में हम काम कर रहे हैं, Argand Plane भी आप इसको कह सकते हैं और आप इसको कॉम्प्लेक्स plane का नाम भी दे सकते हैं, क्योंकि हम Complex Numbers को इस plane के अंदर एक्सप्रेस करने वाले हैं, कॉम्प्लेक्स plane. तो इस कॉम्प्लेक्स plane में ये पॉइंट जो आप देख रहे हैं ये थ्री प्लस टू आयोटा को एक्सप्रेस करता है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि रियल पार्ट को आप एक्स कोऑर्डिनेट की तरह और इमेजिनरी पार्ट को वाई कोऑर्डिनेट की तरह ट्रीट करते हुए अगर आप किसी Complex number को इस पे एक्सप्रेस करना चाहें तो वेरी इजीली आप इस Argand Plane में किसी Complex number को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सब कुछ एग्जैक्टली जैसे आपने 10th class में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ी है, सब कुछ वैसा ही है, थोड़ी सी टर्म्स अलग हो जाएंगी। यहां पर जैसे हम नाइन टेंथ क्लास में इसको एक्स एक्सिस बोलते थे, इसको वाई एक्सिस बोलते थे। अब यहां पर ये वाला जो एक्सिस है इसको हम रियल एक्सिस का नाम देंगे और इस एक्सिस को हम इमेजिनरी एक्सिस का नाम दे देंगे। इस पूरे plane को जैसे मैंने आपको बताया कि Argand Plane या कॉम्प्लेक्स plane का नाम दिया जा सकता है। कोई भी पॉइंट किसी Complex number को रिप्रेजेंट करेगा, किस Complex number को रिप्रेजेंट करेगा उसको देखने के लिए आप क्या करेंगे, जैसे यहां पर आपको थ्री टू इसके कोऑर्डिनेट्स दिखाई दे रहे हैं, तो ये पॉइंट एक्चुअली थ्री प्लस टू iota को रिप्रेजेंट करेगा। इसी प्रकार ये पॉइंट फोर प्लस आयोटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। आपने कोई पॉइंट यहां ले लिया, ये माइनस टू और ये माइनस थ्री, इसके कोऑर्डिनेट माइनस टू और माइनस थ्री हैं, तो ये point minus two minus three iota को रिप्रेजेंट करेगा। क्या होगा कि अगर कोई पॉइंट इस रियल एक्सिस के ऊपर हो, मान लीजिए ये पॉइंट हमने ले लिया, इसके कोऑर्डिनेट्स आप देख रहे हैं कि टू जीरो है, तो ये पॉइंट क्या हुआ, ये टू प्लस जीरो आयोटा को रिप्रेजेंट करता है। टू प्लस जीरो आयोटा या आप खाली टू कह लीजिए। मींस जो प्योरली रियल नंबर्स हैं, प्योरली रियल नंबर्स जिनमें आयोटा नहीं होता, आयोटा की टर्म ही नहीं होती, वो नंबर्स तो रियल एक्सिस पर आएंगे। कुछ नंबर्स ऐसे भी हो सकते हैं जो प्योरली इमेजिनरी होते हैं, जैसे मैं एक नंबर ले लूं माइनस थ्री आयोटा, तो माइनस थ्री आयोटा आप इस पर देखिए कहां आएगा। इसके लिए आपको इसका रियल और इमेजिनरी पार्ट देखना पड़ेगा। इसका रियल पार्ट जीरो है क्योंकि है ही नहीं यहाँ पर देखिए, तो आप इसको जीरो माइनस थ्री आयोटा लिखेंगे, रियल पार्ट जीरो हो गया, इमेजिनरी पार्ट माइनस थ्री हो गया, तो रियल पार्ट एक्स एक्सिस पे देखिए या रियल एक्सिस पे देखिए जीरो, और इमेजिनरी पार्ट यहाँ पर आप देखिए माइनस थ्री है तो माइनस थ्री वाई एक्सिस पर जाइए, ये रहा। ये पॉइंट इस माइनस थ्री आयोटा को रिप्रेजेंट करता है। तो जो प्योरली इमेजिनरी नंबर्स होते हैं वो इमेजिनरी एक्सिस पे आएंगे, purely real numbers real axis पे या एक्स एक्सिस पे आएंगे, और जो नंबर्स ना तो प्योरली रियल है ना ही प्योरली इमेजिनरी हैं वो इस प्रकार से किसी एक क्वाड्रेंट में आएंगे। चार क्वाड्रेंट्स आपने पढ़े हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। इसके बाद हम बात करते हैं कि किसी भी Complex number के modulus को geometrically कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है। modulus से हमारा यहां पर क्या मतलब है, मान लीजिए z equal to x plus iota y कोई Complex number है। हमने पिछले टॉपिक में पढ़ा है कि z का जो modulus है वो x square plus y square under the root होगा, राइट। रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर अंडर द रूट, ये modulus of a complex number होता है। अब यहां मैंने इसी Complex number को Argand Plane में रिप्रेजेंट कर दिया P पॉइंट से, जिसके कोऑर्डिनेट्स x और y हैं। ये चीज अभी हमने डिस्कस करी है कि <coughs> रियल पार्ट को x कोऑर्डिनेट से और इमेजिनरी पार्ट को y कोऑर्डिनेट से आप रिप्रेजेंट करेंगे। अब मैं यहां पर एक कंस्ट्रक्शन करता हूं, O को P से ज्वाइन कर देता हूं और P से नीचे परपेंडिकुलर डाल देता हूं PM x एक्सिस पर या रियल एक्सिस पर। तो अब आप यहां देखिए, ये OM जो है ये आपको नजर आ रहा है कि ये x होगा, राइट, क्योंकि इस पॉइंट का x कोऑर्डिनेट जो है वो हम यहीं से मेजर करते हैं, ये x हो गया। इसी प्रकार से ये जो PM है ये y होगा। ये चीजें आप 10th क्लास में अच्छी तरह पढ़ चुके हैं, सीख चुके हैं कि ये x है और ये y है। तो आप OP निकालिए, OP क्या होगा, OP होगा OM square plus PM square under the root. Pythagorean theorem आपने पढ़ी है, तो उसमें आपने पढ़ा है हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो होता है वो बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर होता है, और हाइपोटेन्यूज निकालना है तो इस चीज का हम स्क्वायर रूट ले लेंगे, और ये क्या होगा, OM स्क्वायर करेंगे तो x स्क्वायर हो जाएगा और PM स्क्वायर करेंगे तो y स्क्वायर हो जाएगा अंडर द रूट। तो OP जो है ये root x square plus y square हो गया, और root x square plus y square क्या है, modulus ऑफ z, तो ये z का modulus हो गया। दैट मीन्स एक रिजल्ट निकलता है हमारे पास कि modulus of a complex number is distance of point representing it from origin. कि किसी भी Complex number का जो modulus है वो उस Complex number को रिप्रेजेंट करने वाले पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस होता है।